नंबर नंबर सिस्टम का जो कन्वर्जन हम लोग पढ़ रहे थे, नंबर सिस्टम में कन्वर्जन वाला पार्ट पढ़ रहे थे, इसमें ये लास्ट आपका पार्ट होगा। तो देखो, इसमें आपको क्या करना है, किसी भी decimal number to any base, any <coughs> किसी भी अदर बेस में आपको कन्वर्ट करना हो तो कैसे करोगे, राइट। इससे पहले हमने देख लिया। अगर बाय द वे जैसे मान लो कि आपका बेस फोर दे रखा हो और अगर उसे आपको ऑक्टल में करना हो तो कैसे करोगे। मान लो कोई नंबर दे रखा वन टू थ्री, राइट, और ये किसमें दे रखा आपको, एक एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं जो पिछली बार हमने किया था। पिछली बार हमने क्या किया था, one two three at base four था और इसे किससे कन्वर्ट करना है, ऑक्टल में। ऑक्टल में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे, इसे तो आप डेसिमल में कन्वर्ट कर ही सकते हो, राइट, इसे आप डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हो। डेसिमल में कन्वर्ट हो जाएगा तो डेसिमल से किसमें कन्वर्ट कर लोगे आप, ऑक्टल में, राइट। क्योंकि हमें बेस फोर से बेस एट में कन्वर्ट करना नहीं आता है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, बेस फोर को किसमें कन्वर्ट कर लेंगे, आप डेसिमल में कन्वर्ट कर लेना, अभी इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में किया था। और डेसिमल्स में किसमें, डेसिमल से किसमें कर लोगे आप, ऑक्टल में कर लोगे, राइट, ये हो जाएगा। अगर बाय द वे मान लो कि बेस फोर को आपको किसमें करना हो, सिक्सटीन में करना हो, बेस सिक्सटीन में कन्वर्ट करना हो, तो कैसे करोगे, सबसे पहले क्या करोगे आप, इस बे, इस बेस फोर को किसमें कन्वर्ट कर लोगे, डेसिमल में, और डेसिमल से किसमें कर लोगे आप, हेक्सा में। ये हेक्सा तो आ, मतलब decimal to hexa, decimal to binary, ये सब करना तो हमने देखा था, राइट। अब हम देखेंगे किसी भी डेसिमल नंबर को किसी अलग, किसी दूसरे बेस में कन्वर्ट कैसे हम लोग करते हैं। तो देखो क्या करेंगे हम लोग, अगर हम चाहें, अगर हमारे पास कोई नंबर है सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर को हम किस में कन्वर्ट करना चाहते हैं, ये हमारा किसमें दे रखा है, डेसिमल में दे रखा है, और इसमें किसमें कन्वर्ट करना चाहते हैं, बाइनरी में, ठीक है। यहाँ पे क्या बेस टू है, बेस टेन है, किसमें कन्वर्ट करना चाहते हैं, बेस टू में, तो किससे डिवाइड करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे। सिक्सटी फोर को टू से डिवाइड करोगे कितने टाइम्स में जाएगा, थर्टी टू टाइम्स में, रिमाइंडर ज़ीरो। फिर टू से डिवाइड करोगे थर्टी टू को करोगे कितने टाइम्स में जाएगा आपका, सिक्सटीन टाइम्स में, remainder zero. Again two, sixteen को टू से डिवाइड करो कितने टाइम्स में जाएगा आपका, एट टाइम्स में, रिमाइंडर ज़ीरो। अगेन एट को टू से डिवाइड, एट को टू से डिवाइड करो कितने बार में जाएगा, फोर टाइम्स में, रिमाइंडर ज़ीरो। अगेन टू को टू से डिवाइड करो, टू को फोर मतलब फोर को टू से डिवाइड करो कितने टाइम्स में जाएगा, टू टाइम्स में, रिमाइंडर ज़ीरो। अगेन टू को टू से डिवाइड करो कितने टाइम्स में जाएगा, वन टाइम्स में, रिमाइंडर ज़ीरो। तो नीचे से ऊपर की ओर लिखना है तो क्या हो जाएगा, one zero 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 zero, कितने टाइम्स है, one two three four five six, one two three four five six, right. तो ये किसमें कन्वर्ट हो गया आपका, बाइनरी में। अब देखो बाइनरी से आपको डेसिमल आता है तो चेक कर लो क्या सिक्सटी फोर आ रहा है, तो क्या लिखोगे, one two four eight sixteen thirty two sixty four, आ गया यहाँ से सिक्सटी फोर, राइट।
तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, किसी भी नंबर को कन्वर्ट कर सकते हो। अगर आपके पास यही सेम नंबर हो sixty four point two five दे रखा है, ठीक है? सिक्सटी फोर वाला पार्ट तो आपने कर लिया, कितना आ रहा है? One one two three four five six six times zero. Fractional part के लिए क्या करोगे? कौन से बेस में कन्वर्ट कर रहे हो? बेस टू में। तो ट्वेंटी फाइव को किससे मल्टीप्लाई करोगे आप? टू से मल्टीप्लाई करोगे। ट्वेंटी फाइव को जब आप टू से मल्टीप्लाई करोगे, कितना आएगा आपका? पॉइंट फाइव ज़ीरो। फ्रैक्शन के बाद वाला पार्ट लेना है, पॉइंट फाइव इंटू टू कितना आ रहा है? वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो। तो फ्रैक्शन के बाद क्या आपका? ज़ीरो ज़ीरो है। तो यहीं पे अगर फ्रैक्शन के बाद आपका ज़ीरो ज़ीरो आ जाता है, वहीं पे आपको स्टॉप कर देना है और कहाँ से लिखोगे? ऊपर से नीचे। तो पॉइंट वन ज़ीरो, फिर ये वाला पार्ट लिखना होता है, ज़ीरो फिर वन। तो पॉइंट के बाद क्या लिख दोगे? ज़ीरो वन। ये आपका आ गया, ये आपका Decimal टू बाइनरी कन्वर्जन हो गया, राइट। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट आपका क्या देखेंगे हम लोग, Decimal टू ऑक्टल। अब हम लोग देखेंगे Decimal टू ऑक्टल। तो आपको क्या दे रखा है, कोई एक क्वेश्चन दे रखा है टू वन सिक्स, ये किसमें दे रखा है आपको? Decimal में दे रखा है और आपको किसमें कन्वर्ट करना है, इसे ऑक्टल में कन्वर्ट करना है, राइट। तो किसे कैसे कन्वर्ट करोगे आप, किसमें कन्वर्ट करना है? बेस एट में, तो किससे डिवाइड करोगे? एट से ही डिवाइड करोगे। टू वन सिक्स को किससे डिवाइड करोगे आप? एट से डिवाइड करोगे। कितने टाइम्स में जाएगा? ट्वेंटी सेवन टाइम्स में जाएगा। रिमाइंडर कितना होगा? ज़ीरो। फिर इसको किससे डिवाइड करोगे आप? एट से। कितने टाइम्स में जाएगा? थ्री टाइम्स में। रिमाइंडर आपका कितना आ जाएगा? थ्री। नीचे से ऊपर की ओर लिख दो, क्या हो जाएगा? Three three zero eight, right. Simple सा है। उसके बाद देखो अगेन अगर आपको फ्रैक्शनल पार्ट आ जाए वन सिक्स पॉइंट फाइव आ जाए, राइट। मैंने स्टार्टिंग वाला वही पार्ट ले लिया, तो ये वाला पार्ट का तो हमें पता है कितना आ रहा है, थ्री थ्री ज़ीरो आ रहा है, राइट। उसके बाद देखो फ्रैक्शनल पार्ट के लिए किस क्या करेंगे, पॉइंट फाइव इंटू किसमें कन्वर्ट करना है आपको, ऑक्टल में। ऑक्टल का बेस कितना होता है? एट, तो किससे मल्टीप्लाई करोगे आप? एट से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, पॉइंट फाइव इंटू एट कितना हो जाता है आपका, फोर ज़ीरो, राइट। तो आप यहीं पे रुक जाओगे क्योंकि ये लास्ट में क्या आ रहा है, ज़ीरो ज़ीरो आ रहा है आपका, आ रहा है ना। तो आपका क्या हो जाएगा, क्या आ जाएगा answer, three zero zero point four, ठीक है। ये वाला पार्ट सिर्फ आपको लेना होता है। तो इस तरीके से आप किसी भी Decimal टू ऑक्टल में भी कन्वर्ट कर सकते हो। उसके बाद हम देखेंगे Decimal टू हेक्सा। तो देखो अब हम लोग को क्या देखना है, Decimal टू हेक्सा, राइट। तो Decimal मान लो ये क्वेश्चन दे रखा है फाइव थ्री एट सिक्स, ये किसमें दे रखा है आपको, Decimal में। आपको किसमें कन्वर्ट करना है, बेस सिक्सटीन में, राइट। तो कौन से बेस में करना है, सिक्सटीन, तो किससे डिवाइड करोगे, सिक्सटीन से ही। फाइव थ्री एट सिक्स, इसे किससे डिवाइड करोगे, सिक्सटीन से। कितने टाइम्स में जाएगा, थ्री थ्री सिक्स, Right three three six times में जाएगा, आपका रिमाइंडर कितना आएगा? टेन ठीक है? अब आप फिर क्या करोगे? इस थ्री थ्री सिक्स को सिक्सटीन से फिर से डिवाइड करोगे। जब तक डिवीज़न पॉसिबल है तब तक डिवाइड करोगे, कितने टाइम्स में जाएगा? ट्वेंटी वन टाइम्स में रिमाइंडर कितना आएगा? ज़ीरो। अगेन सिक्सटीन से डिवाइड करोगे, कितने टाइम्स में जाएगा? वन टाइम्स में रिमाइंडर आपका कितना आएगा? फाइव। अब तो वन को सिक्सटीन से डिवाइड नहीं कर सक, कर सकते हो तो आपको यहीं पे स्टॉप कर देना होगा। और हेक्सा में टेन को हम क्या लिखते हैं? ए लिखते हैं, राइट? तो नीचे से ऊपर की ओर लिख दो, क्या हो जाएगा? One five zero A base sixteen, right? जिस बेस में आपको कन्वर्ट करना है उस बेस से आपको क्या कर देना पड़ेगा? डिवाइड कर देना पड़ेगा सिंपली, ठीक है? कुछ नहीं करना, उस बेस से आपको सिंपली डिवाइड कर देना है। तो एक और देख लो, अगर by the one five six zero है, sorry one one two five six है, ये आपको किसमें दे रखा है? Decimal में, आपको किसमें कन्वर्ट करना है? हेक्सा में। क्या करोगे? वन टू फाइव सिक्स किसमें कन्वर्ट किसमें करना है आपको? देखो कौन से बेस में कन्वर्ट करना है? बेस सिक्सटीन में। तो आप किससे डिवाइड करोगे? सिक्सटीन से डिवाइड करोगे, राइट? सिक्सटीन से जब आप डिवाइड करोगे कितने टाइम्स में जाएगा ये? सेवेंटी एट टाइम्स में जाएगा और रिमाइंडर आपका कितना बचेगा? एट बचेगा। फिर आप फोर से डिवाइड करोगे तो कितने टाइम्स में जाएगा आपका? सॉरी सिक्सटीन से आप डिवाइड करोगे तो कित, कितने टाइम्स में जाएगा? फोर टाइम्स में जाएगा, राइट? तो seventy eight minus sixty four कितना बच जाएगा आपका? फोर्टीन। फोर्टीन क्या होता है आपका हेक्साडेसिमल में? ई होता है। अब तो फोर से सिक्स सिक्सटीन को मतलब फोर को सिक्सटीन से डिवाइड नहीं कर पाओगे तो यहीं पे आपको स्टॉप कर देना हो, कितना आ जाएगा? फोर ई एट, राइट? समझ गए? तो इस तरीके से आप किसी भी हेक्साडेसिमल को Decimal में, सॉरी मतलब Decimal को हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हो। ये तो सारा आपने पहले भी देखा था। अगर आपके पास कुछ अननोन बेस आ जाए, कुछ टू टू एट और सिक्सटीन के अलावा कोई और बेस आ जाए तो क्या करोगे? जैसे कि आपका फिफ्टी फोर दे रखा है, ये किसमें दे रखा है? Decimal में, और आपको किसमें कन्वर्ट करना है? बेस फोर में। जिस भी बेस में आपको कन्वर्ट करना हो आप क्या कर लोगे? उस Decimal नंबर को उससे डिवाइड कर दोगे। कितने टाइम्स में जाएगा? थर्टीन टाइम्स में। आपका रिमाइंडर कितना बचेगा? टू। अगेन फोर से डिवाइड करो, कितने टाइम्स में जाएगा? थ्री टाइम्स में। रिमाइंडर कितना बचेगा? वन। तो यहाँ से लिख दो आप, क्या हो जाएगा? Three one two, right? Simple सा है। अगर इसके जगह पर आपका क्या होता, मान लो देखो, अगर आपको मान लो किसी और बेस में करना होता, फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर आपको किसमें दे रखा है? बेस टेन में दे रखा है, और आपको किसमें कन्वर्ट करना है? बेस फाइव में। कौन से बेस में? फाइव में। तो किससे डिवाइड करोगे? फाइव से। फिफ्टी फोर को फाइव से डिवाइड करोगे, कितने टाइम्स में जाएगा आपका? बताओ, टेन टाइम्स में जाएगा। फाइव टाइम्स जा फिफ्टी, रिमाइंडर कितना बच जाएगा? फोर, राइट? ये डिवाइड करना तो आ रहा है ना। फिफ्टी फोर को आप कितने, फिफ्टी फोर को किससे डिवाइड करोगे? फाइव से। कितनी बार में जा रहा है आपका?
बताओ टेन टाइम्स में रिमाइंडर कितना बच रहा है? फोर। तो ये टेन को यहाँ पे लिख देना है आपको और रिमाइंडर यहाँ पे लिख देना है। फिर फाइव से डिवाइड करोगे तो टेन कितने टाइम्स में जाएगा? टू टाइम्स में रिमाइंडर कितना बचेगा? ज़ीरो। अब यहाँ से क्या लिख देना है? ऐसे करके लिख देना है, क्या हो जाएगा आपका? Two zero four at the base five, right. तो इस तरीके से आप किसी भी Decimal नंबर को हेक्साडेसिमल नंबर में आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ तक बात सबको समझ में आ गई होगी। अगर बाय the way जैसे फ्रैक्शनल पार्ट होता, राइट, अगर आपका कितना होता ट्वेंटी फाइव पॉइंट ट्वेल्व होता, ये आपका बेस टेन में दिया होता और आपको किसमें कन्वर्ट करना है, बेस फोर में कन्वर्ट करना है। तो ट्वेंटी फाइव को किससे डिवाइड करेंगे, किसमें कन्वर्ट करना है, फोर में। तो ट्वेंटी फाइव को आपको किससे डिवाइड करना होगा, फोर से डिवाइड करना होगा। ट्वेंटी फाइव को फोर से डिवाइड करोगे तो कितने टाइम्स में जाएगा बताओ, सिक्स, सिक्स फोर जा कितना होता है ट्वेंटी फोर, सिक्स टाइम्स में, और आपका रिमाइंडर कितना बचेगा वन। अगेन फोर से डिवाइड करो कितने टाइम्स में जाएगा, वन टाइम्स में, रिमाइंडर कितना बचेगा टू। तो कितना हो जाएगा आपका ये, ये वाला पार्ट कितना आ गया आपका one two one, right. Fractional part के लिए क्या करोगे, पॉइंट वन टू को किससे मल्टीप्लाई करोगे आप बताओ, एक सेकेंड, आपका क्या था, ये था ना twenty four, twenty five point, ये आपको Decimal में दे रखा था, आपको किसमें कन्वर्ट करना है, आपको बेस फोर में। तो ट्वेंटी फाइव को आपने सिंपली किससे डिवाइड कर दिया, फोर से, सिक्स टाइम्स में रिमाइंडर कितना बचा वन। अगेन फोर से डिवाइड किया, वन टाइम में रिमाइंडर कितना बचा टू। ये क्या आ गया वन टू वन, राइट, इतना आ गया। अब fractional part point two five को कौन से किसमें कन्वर्ट करना है, फोर में, तो किससे मल्टीप्लाई करोगे, फोर से, कितना आएगा फोर पॉइंट एट, फ्रैक्शन के बाद वाला पार्ट लेना, पॉइंट के बाद वाला, पॉइंट एट इंटू फोर कितना आ जाएगा आपका three point two. Again fraction के बाद वाला पॉइंट टू इंटू फोर कितना आ जाएगा आपका, बताओ, ये पॉइंट टू इंटू फोर कितना आ जाएगा eight point, point zero point eight, again point eight into four कितना आ जाएगा आपका थ्री पॉइंट टू। अगेन आपका कितना आ जाएगा point two into four, again कितना आ रहा है आपका पॉइंट एट। तो देखो यहाँ से आपका क्या हो रहा है, ये वाली चीज़ आपकी रिपीट हो रही है यहाँ पे, तो इसे यहीं पे आपको स्टॉप कर देना है, यहाँ तक लिखना है। तो इसमें क्या करते हैं, हम ऊपर से नीचे लिखते हैं और फ्रैक्शन के पहले वाला पार्ट लेते हैं। तो फ्रैक्शन के पहले वाला क्या है आपका फोर, उसके बाद क्या है थ्री, उसके बाद क्या है ज़ीरो, और इसके आगे क्या लगाते थे पॉइंट, और आपने फ्रैक्शन के पहले वाला ट्वेंटी फाइव का क्या निकाला था वन टू वन, तो इसके आगे वन टू वन लिख देते हैं और ये हो गया आपका बेस फोर। तो इस तरीके से किसी भी बेस में आएगा तो आप कन्वर्ट आसानी से उसे कर सकते हो, राइट।
समझ गए? अगर बाई the जैसे ऐसे ही होता कि मान लो कि जैसे आपको कोई हेक्सा Decimal नंबर दिया होता वन टू थ्री फोर या आपको हेक्सा हेक्सा Decimal नंबर दे रखा, आपको बेस फोर में कन्वर्ट करना है तो कैसे? बेस सिक्सटीन से तो फोर में कन्वर्ट करना नहीं आता हमें। सबसे पहले क्या करते हैं आप? सिक्सटीन को किसमें कन्वर्ट कर लेते हैं? टेन में। और आप Decimal टू Decimal से किसी भी रेडिक्स में कन्वर्ट करना आपको आता है तो आप फिर Decimal से किसमें कन्वर्ट कर देते हैं? बेस फोर में उसे कन्वर्ट कर देते हैं। तो यहाँ तक आगे बात समझ में तो आपका ये नंबर सिस्टम खत्म हो जाता है यहाँ तक। उसके बाद जो आपका स्टार्ट होगा, इसका लास्ट टॉपिक है logic gates right Boolean algebra है उसमें। बुलियन अलजेब्रा के अंदर आपका लॉजिक गेट्स है, उसमें कैसे लॉजिक गेट्स को सॉल्व करेंगे क्या क्या रूल्स होते हैं राइट तो वो हम देखेंगे।